हिचकी कभी कभी आए तो सिर्फ परिशान होने की ज़रूरत नहीं है लेकिन लगातार और बार बार आए तो कई बिमाजियों का संकेत हो सकती है बार बार और लगातार हिचकी आने का कारण तनाव निमोनिया दिमाग वर पेट का ट्यूमर हो सकता है कभी कभी हिचकी आए तो उसे परिशान मत होए बल्कि घर में ही इसका उपचार करिए आए जानते हैं हिचकी आने के कारण और इसके उपचार हिचकी आने का सबसे बड़ा कारण पेट और फेफडे के बीच स्थित, डायफ्राम और पसलियों की मास पेशी में संकुचन है डायफ्राम के सिकुडने से फेफडा तेजी से हवा ठीचने लगता है जिसकी वज़े से किसी को भी खिचकी आ सकती है इसके लावा, खाना काने में गैस के चलते पेट को ज्यादा भरा हुआ महसूस होता है, तब भी खिचकी आ सकती है खिचकी आने पर करे ये घरे लूपाए, आपको तुरन्त मिलेगी राहत पानी पीने से रुक जाती है हिचकी जब भी आपको हिचकी आए तो फोरन पानी पीजिए हिचकी रोकने के लिए अपनी नाग को बंद करें इसके बाद पानी का एक बड़ा घूंट अपने मुँ में भरें और फिर उसे पी लें कुछ ही देर में आपकी हिचकी आनी बंद हो जाएगी शहद से करे हिचकी का उपचार हिचकी आने पर शहद का सेवन करने से हिचकी रुक जाती है शहद नर्व सिस्टम को सही से काम करने में मदद करता है चीने खाकर रोके हिचकी चीन को हिचकी का सबसे पुराना उप्चार माना जाता है जब कभी आपको हिचकी आए तो एक चमच चीनी को मूँ से लेकर तोफी की तरह चूसे ऐसा करने से हिचकी जल्द ही रुक जाती है नीमू और चीनी भी है हिचकी का उप्चार जी हाँ, अगर हिचकी की वज़े से दिल तेज तेज जोड से धड़कता है, तो नीमू और चीनी का इस्तमाल करें नीमू को दो भाग में काटें, एक भाग पर चीनी चिड़के और उसे चूसें चीनी को नीमू के साथ चूसने पर हिचकी जल्द ही रुक जाती है हमारे द्वारा बताये गए उपायों में से, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको इन उपायों में से सबसे अच्छा उपाये कौन सा लगा